ठोकरें खाता हूँ पर शान से चलता हूँ, ठोकरें खाता हूँ पर शान से चलता हूँ, खुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ, खुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ। मुश्किलें तो साज है ज़िंदगी का, मुश्किलें तो साज है ज़िंदगी का, आने दो आने दो आने दो। उठूँगा गिरूँगा फिर उठूँगा, उठूँगा गिरूँगा फिर उठूँगा, और आखिर में जीतूँगा मैं ही, ये ठान के चलता हूँ, ये ठान के चलता हूँ। ठोकरें खाता हूँ पर शान से चलता हूँ, मैं खुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ। मुश्किलें तो साज हैं ज़िंदगी का, आने दो आने दो आने दो। उठूँगा गिरूँगा फिर उठूँगा, और आखिर में जीतूँगा मैं ही, ये ठान के चलता हूँ। नमस्कार साथियों। साथियों आज हम बात करते हैं जो क्लास ट्वेल्थ में जो सिलेबस रिड्यूस्ड हुआ है, क्या-क्या सिलेबस आपका कम हुआ है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। एक्चुअल में ये जो सिलेबस रिड्यूस हुआ है, ये सिलेबस एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग रिड्यूस हुआ है। एनसीईआरटी ने जो सिलेबस जो है लगभग लगभग हर एक ही स्टेट में एनसीईआरटी सिलेबस लागू है और इसी के अकॉर्डिंग जो है स्टडी होती है। ऐसा नहीं कि एमपी बोर्ड अलग कर रहा है, राजस्थान बोर्ड या फिर यूपी बोर्ड या फिर छत्तीसगढ़ बोर्ड, लगभग लगभग एक जैसे चल रहे हैं। तो जो सिलेबस रिड्यूस्ड हुआ है, इस सिलेबस में एक चीज़ ध्यान रखनी है, बच्चों को सिर्फ टॉपिक देखना है कि कौन सा टॉपिक कम हुआ है, पूरी पूरी यूनिटें कम नहीं हुई है। मेरी बात आप समझे होंगे, सिर्फ वो टॉपिक, पार्टिकुलर टॉपिक कम हुआ है, पूरी यूनिट को डिडक्ट नहीं किया गया है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर जो कम किए गए में अगर इस साइड में देख लेंगे कि ये यूनिट कम हो गई है, तो ऐसा नहीं है। मतलब ये कह सकते हो कि पंद्रह से बीस परसेंट सिलेबस कम हुआ है, ज़्यादा सिलेबस कम नहीं हो, बाकी सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें इसमें है। मेरी बात आपको समझ में आई होगी। तो साथियों देखते हैं सिलेबस जो कम हुआ है उसके बारे में, क्या-क्या सिलेबस आपके कम हुआ है क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री में, इसकी चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करें सॉलिड स्टेट की। सॉलिड स्टेट में जो है दो चीज़ें कम हुई, विद्युतीय गुण और चुंबकीय गुण। छोटे छोटे टॉपिक हैं, ये कम हुए, बाकी सारी चीज़ें आपको एज it is करनी है। फिर हम बात करें आगे ठोस अवस्था के बाद में विलयन में। विलयन में सिर्फ एक चीज़ कम हुई है, असामान्य मोलर द्रव्यमान। असामान्य मोलर द्रव्यमान ये कम हुआ है।
फिर हम बात करें विद्युत रसायन में, विद्युत रसायन में बैटरियों के ईंधन और सेल संक्षारण के बारे में नहीं पूछा जाएगा, संक्षारण सेल के बारे में नहीं पूछा जाएगा। बाकी सब टॉपिक एज it is आपको करने हैं। बहुत कम सिलेबस कम हुआ। रासायनिक बलगतिकी की बात करें तो रासायनिक अभिक्रिया का संघट्ट सिद्धांत एक छोटा सा टॉपिक कम हुआ है। जब हम पृष्ठ रसायन की बात करेंगे तो सिर्फ इतना सा टॉपिक कम हुआ है, बहुत कम सिलेबस कम हुआ है, इसलिए ज़्यादा खुश होने की आवश्यकता नहीं है कि हमारा सिलेबस जो है कम हो गया है, बहुत कम। अब बात करें यूनिट छः में कुछ ज़्यादा टॉपिक कम हुए हैं। धातु कर्मिकी के ऊष्मागतिकी सिद्धांत, धातु कर्म का विद्युत रसायन, ऑक्सीकरण, शोधन, एल्यूमिनियम, कॉपर, जिंक तथा लोहे के उपयोग कम हुए हैं। मतलब पूरी यूनिट कम नहीं हुई। पिछले साल तो पूरी यूनिट को माइनस कर दिया था ये वाली यूनिट, लेकिन इस बार ये यूनिट को पूरी माइनस नहीं किया गया, इसमें कुछ टॉपिक को माइनस किया गया है। चलिए आगे बढ़े। पी ब्लॉक के तत्व, पी ब्लॉक के तत्वों में नाइट्रोजन के ऑक्साइड, फास्फोरस के अपर रूप, फास्फीन, फास्फोरस के हेलाइड, फास्फोरस के ऑक्सी अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल, ये चीज़ें जो है कम कर दी गई हैं यूनिट सात में। फिर हम बात करें यूनिट आठ में डी एम एफ ब्लॉक के तत्व, इसमें संक्रमण तत्वों के कुछ महत्वपूर्ण यौगिक के बारे में कम किया गया है, बाकी कुछ ज़्यादा कुछ कम नहीं किया गया है। एक और चीज़ें अपने अपने स्टेट लेवल पर सभी छात्र अपने अपने जो सिलेबस की जो आती हैं वो उसके हिसाब से आप खुद भी एनालिसिस कर दी कर ली करिएगा। मतलब ये इस ये जो आज मैं बता रहा हूँ ये आपको बस आइडियाज़ आ जाएगा कि ये सिलेबस कम है, लेकिन ऑथेंटिकली अपने अपने स्टेट का जो मैटर है तो उस हिसाब से भी बच्चे सॉल्व कर ले। और नए नए टाइम आगे जो है कुछ और भी इसमें चेंज होगा, कुछ भी होगा तो उसके बारे में आपको जो है अलग वीडियो बनाकर कोशिश करूँगा कि उसमें फिर बता दूँ वापस कि ये चीज़ें कम हुई हैं, ये ज़्यादा हुई है, क्योंकि पिछली बार भी दो दो बार का सिलेबस कम हुआ था, डिडक्ट हुआ था, परीक्षा की प्रणाली में कुछ चेंज हुआ था, तो इस तरीके से अलग अलग साल भर जो परिस्थितियाँ रही उस हिसाब से कुछ चेंज होते रहे। तो हो सकता है इस साल भी क्या क्या परिस्थितियाँ रही, क्या क्या चेंज हुए इस साल, तो ये देखना पड़ेगा। ओके, चलिए तो ये बात करें डी और एफ ब्लॉक में इतना सा कम हुआ सिलेबस। फिर हम बात करें भाई साहब उपसहसंयोजक में, उपसहसंयोजक यौगिकों में समावयवता कम हुआ, उपसहसंयोजक यौगिकों का महत्व तथा अनुप्रयोग, दो टॉपिक कम हुए बस इसमें, बाकी तो बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। जब हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें तो साथियों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत कम टॉपिक कम हुए, मतलब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको लगभग लगभग सारी पढ़नी है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ज़्यादा सिलेबस कम नहीं हुआ। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करें तो हेलो एल्केन और हेलो एरिन में सिर्फ एक टॉपिक पॉलीहेलोजन यौगिक जो बहुत कम पूछा जाता है एग्जाम में, वो कम हुए। एक चीज़ और है, ये जो सिलेबस जो अपन देख रहे हैं इसमें वो चीज़ें कम की गई हैं जो एग्जाम में पहले कभी पूछी नहीं गई है, मतलब नॉन इंपॉर्टेंट चीज़ें कम की गई है, नॉन इंपॉर्टेंट चीज़ें कम की गई है, बहुत कम बार एग्जाम में पूछी गई है, ऐसी चीज़ें कम हुई है।
अल्कोहल, फिनॉल और ईथर, औद्योगिक महत्व के कुछ अल्कोहल, ये जो है इतना सा कम हुआ है। भैया यूनिट जो बारह है, इकाई बारह है, इसमें तो कुछ भी कम नहीं हुआ, इस इकाई में तो कुछ भी कम नहीं हुआ, मतलब एज it is आपको सारी चीज़ें पढ़ना है, एज it is आपको सारी चीज़ें क्या करना है, रीड करना है, पढ़ना है मज़े से। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो मस्त पार्ट है। एमिन, एमिन में एरोमेटिक यौगिकों का संश्लेषण और डाई एजो लवणों का महत्व कम हुआ है। एरोमेटिक यौगिकों का संश्लेषण मतलब बनाने की विधियाँ। ओके, आगे बात करें जैव अणु बायोमोलिक्यूल। बायोमोलिक्यूल में से कुछ ज़्यादा टॉपिक कंप्लीट हुए, आ, कम हुए, तो जैसे डाइसेकेराइड में सुक्रोज, लैक्टोज, माल्टोज ये कम हुए। बाकी मोनोसेकेराइड्स होगा उसमें ग्लूकोज, फ्रक्टोज वो चीज़ें पढ़नी होगी कार्बोहाइड्रेट्स में, तो ये तो कम हो गया। अब बात करें कार्बोहाइड्रेट का महत्व, एंजाइम, विटामिन, हार्मोन्स इनको डिडक्ट कर दिया गया है, ठीक है। और फिर हम बात करें बहुलक में से बहुलकों का आणविक द्रव्यमान और व्यापारिक महत्व के लिए के कुछ बहुलक ये डिडक्ट किया गया है। दैनिक जीवन में रसायन में, भोजन में रसायन और शोधन अभिकर्मक, ये चीज़ें कम की गई है। तो मेरी बात आप सुनिएगा कि ये जो टॉपिक हैं इनका आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा और अपनी बुक्स में निशान लगा दीजिएगा कि ये वाले टॉपिक जो हैं इस बार जो है कम कर दिए गए। और अगर आप अपने नॉलेज के हिसाब से पढ़ना चाहो तो भी कोई दिक्कत तो है नहीं, पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। कभी-कभी पेपर सेटिंग में भी क्या होता है कि जो कम किया गया वो भी पूछ लिया जाता है, लेकिन उस कंडीशन में क्या होता है कि वो जो वापस उसका एनालिसिस होता है पेपर का और उसके जो है बोनस मार्क्स मिलते हैं नंबर। लेकिन बोनस मार्क्स उस कंडीशन में मिलते हैं कि जब आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है, नंबर लिखा, थोड़ा बहुत कुछ लिखा, एक हर लाइन लिखी और उस हिसाब से उसके नंबर मिल जाते हैं। लेकिन उसको अटेम्प्ट करके तो आना पड़ता, उसका क्वेश्चन का आंसर नंबर के ये इसका ये आंसर वो लिख के आना पड़ता। चलिए धन्यवाद।